जस्ट फॉर Code दोस्तों आ गया हूँ क्लिक क्लिक अमेजिंग पार्ट लेके और React प्लस Redux development का, यानी कि जो हमारा project चल रहा है React प्लस Redux का, इस project पे हम काम कर रहे हैं। देखिए प्रोडक्ट्स पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर सारे प्रोडक्ट्स दिखेंगे, कार्ड पे क्लिक करूंगा तो कार्ड दिखेगा। इसी तरीके से पोस्ट पे क्लिक करेंगे तो सारे पोस्ट दिखेंगे और इमेजेस पे क्लिक करेंगे तो इमेजेस दिखेगा। ठीक है, इसी पे हमें काम करना था। फिलहाल लॉग आउट कर देते हैं इस तरीके से। नोटिस करिए लॉग आउट हो गया। अगर अब हम पोस्ट खोलेंगे तो नहीं खुलेगा, यानी कि अब लॉग इन करने बोला जाएगा। अगर आप <clears throat> प्रोडक्ट खोलेंगे तो प्रोडक्ट खुल जाएगा, लेकिन कार्ट नहीं खुलेगा क्योंकि लॉग इन नहीं है। लॉग इन कर देंगे तो कार्ट भी खुलेगा और पोस्ट भी खुलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमें आज क्या काम करना है, यानी कि अभी तक जो हम काम कर रहे थे वो ये है, हमने जो है क्या किया था, इमेज का यूआरएल यहाँ पर डाला था और इमेज को हमने व्यू पे क्लिक करने पे शो किया था और यहाँ पर क्लिक करने पे रीसेट वाले पे सारा इमेज रीसेट हो जाएगा। यानी कि अभी हमने जो इमेज है वो परमानेंटली स्टोर कर दिया है लोकल स्टोरेज के अंदर। तो हमने परसिस्ट लाइब्रेरी का यूज किया था स्टोर करने के लिए। Redux के अंदर हम परसिस्ट का यूज करते हैं जब भी हमें किसी भी चीज़ को स्टोर करना होता है ब्राउज़र के लोकल स्टोरेज में। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पर जैसे लेआउट है, यानी कि जैसे लेआउट के अंदर सारी चीज़ें खुल रही, जैसे मैंने इमेजेस पे क्लिक किया तो इमेजेस हमारा एक लेआउट के अंदर खुला, यानी कि नेव बार है ऊपर की तरफ और फुटर है नीचे की तरफ। इसी तरीके से अगर हम होम पे क्लिक करते हैं तो होम भी हमारा एक लेआउट के अंदर खुला, ऊपर की तरफ नेव बार है, नीचे फुटर है, प्रोडक्ट्स भी हमारा एक लेआउट के अंदर खुल रहा है। ठीक है, तो नोटिस करिए जो लेआउट का यानी कि जो हमारा नेव बार और जो फुटर है वो सेम है सभी जगह पे लगभग। ठीक है, चाहे हम कोई भी पेज खोले, प्रोडक्ट्स खोले, कार्ट खोले, सभी जगह में हमारा नेव बार और फुटर सेम है। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें ऐसा Code करना होगा कि हमें बार बार इस Code को रिपीट ना करना पड़े, यानी कि हम एक कंपोनेंट बनाएंगे लेआउट के नाम से और इसी लेआउट के अंदर हम सारे कंपोनेंट को रेंडर कर देंगे। अभी आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो आपका जो project है उसको वी एस Code में ओपन कर लीजिएगा। मैंने ओपन कर लिया है और जो project है उसको मैंने कंपाइल भी कर लिया है। ठीक है, इस पे हम काम कर रहे थे, अभी हमें यहीं पर काम करना है। तो कंपाइल कर लीजिए और वी एस Code में भी ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आ जाइए सी एम पी फोल्डर के अंदर, यानी कि जो कंपोनेंट वाला फोल्डर है इसके अंदर लेआउट के नाम से एक नया फोल्डर बना लीजिए। ठीक है, इस तरीके से। तो मैंने लेआउट के नाम से एक नया फोल्डर बनाया और इस लेआउट के अंदर आपको index.jsx के नाम से फाइल बनाना है। तो ऐसे बना लीजिए index.jsx के नाम से फाइल। एक कांस्टेंट बनाएंगे जरा इस तरीके से लेआउट के नाम से। ठीक है, यहाँ पर लेआउट के नाम से कांस्टेंट बनाइए। कॉलबैक फंक्शन का डिफिनेशन करेंगे इस तरीके से और रिटर्न कीवर्ड का यूज करेंगे इस तरीके से। पैरेंथेसिस को असाइन करेंगे, इसके अंदर फ्रेगमेंट और इस फ्रेगमेंट के अंदर हम चाहें तो एच वन से लिख सकते हैं लेआउट। फिलहाल ऐसे ही लिख दीजिए आप। ठीक है, लेआउट, और इसको हम एक्सपोर्ट कर देंगे। तो एक्सपोर्ट डिफॉल्ट इस कीवर्ड का यूज करिए और लेआउट को आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर दीजिए। तो मैंने एक्सपोर्ट कर दिया है, छोटा सिंपल सा Code है, इतना कर लीजिए। अभी हम डिजाइनिंग का काम थोड़ी देर बाद करेंगे। अभी इस लेआउट के अंदर हमें सभी कंपोनेंट को रेंडर करना है। तो एक काम करिए, ये जो ऐप डॉट जेएस होगा पेज के अंदर, इसमें आइएगा ऐप डॉट जेएस के अंदर। सबसे पहले तो आपको लेआउट को इंपोर्ट कर लेना है, तो इंपोर्ट कीवर्ड सर्च करिएगा और लेआउट को आप इंपोर्ट कर लीजिए। कंपोनेंट फोल्डर के अंदर से जो लेआउट फोल्डर है वो हमने इंपोर्ट कर लिया और लेआउट के अंदर है आपका इंडेक्स डॉट जेएसएक्स। तो यहाँ पर लिखने की आवश्यकता नहीं है, अगर फाइल का नाम इंडेक्स है तो वो ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये होम जो है इसको लेआउट के अंदर रख दीजिए। तो मैंने ऐसे लेआउट का यूज किया, इसको ऐसे क्लोज करेंगे, इसके बीच में होम लिखेंगे, इमेजेज भी है, कंट्रोल एक्स कर लीजिए, लेआउट को स्टार्ट करिए, लेआउट को ऐसे क्लोज करिए और इसके बीच में हम इमेज को रख देंगे, ठीक है। फिलहाल हमारे पास दो ही कंपोनेंट है, एक होम का है, एक जो है इमेजेज का है, इसलिए हमने दोनों को लेआउट के अंदर रख दिया है। अभी अगर आप आउटपुट देखेंगे तो यहाँ पर हमें लेआउट दिखेगा। नोटिस करिए मुझे लेआउट नहीं चाहिए, मुझे लेआउट बीच में चाहिए, ऊपर <clears throat> यानी कि ऊपर की तरफ मुझे नेवबार चाहिए और नीचे की तरफ फुटर चाहिए और बीच में हमें इमेजेज का और होम का डेटा चाहिए, ठीक है। तो ये जो होम आपने लेआउट के बीच में रखा है, या आप यहाँ पर रिसीव कर सकते हो और उसको शो कर सकते हो, यानी कि इसके यहाँ पर चिल्ड्रन के रूप में रिसीव करेंगे, ठीक है। क्योंकि इस लेआउट कंपोनेंट के अंदर आपने कुछ भी रखा, चाहे वो कोई कंपोनेंट हो या कोई नॉर्मल टैग से लिखा गया डेटा हो, यानी कि हमने यहाँ पर कुछ भी रखा तो वो हम रिसीव कर सकते हैं यहाँ पर लेआउट के इस पैरेंथेसिस में और उसको हम यहाँ पर शो कर सकते हैं, ठीक है। कैसे रिसीव करना है, कैसे शो होगा, अभी आपको समझ में आएगा। पहले तो आपको यहाँ पर चिल्ड्रन के नाम से एक प्रॉपर्टी डी स्ट्रक्चर कर लेना है। आप चाहें तो डेटा रिसीव कर सकते हो इस तरीके से, किसी भी नाम से आप पैरामीटर रिसीव कर सकते हो। और इसी के अंदर से अगर आप ऐसे लिखेंगे डेटा डॉट चिल्ड्रन तो आपको जो है होम का कंटेंट मिल जाएगा, जैसे हमने यहाँ पर लिख दिया डेटा डॉट चिल्ड्रन, ठीक है। इस तरीके से मैंने डेटा डॉट चिल्ड्रन लिखा तो होम का यानी कि जो भी लेआउट का कोड है वो यहाँ पर लोड हो जाएगा। देखिए होम ऐसे मैंने लिखा ना डेटा डॉट चिल्ड्रन, नोटिस करिए है ना, होम पेज के अंदर यानी कि लेआउट के अंदर खुला ये, ठीक है। अगर आप व्यू पे क्लिक करेंगे तो, तो ये भी लेआउट के अंदर ही खुलेगा, ठीक है। फिलहाल मुझे डिज़ाइन करना है तो इस चिल्ड्रन को आप चाहें तो डी स्ट्रक्चर कर सकते हो, यहाँ पर डेटा ना रिसीव करके आप डायरेक्ट चिल्ड्रन को ही ऑब्जेक्ट डी स्ट्रक्चर कर लीजिए। <clears throat> अभी हमने इस तरीके से राउटिंग किया है, ये ओल्ड तरीका है राउटिंग करने का। हम एक और तरीके से राउटिंग करना सीखेंगे आगे, पेशेंस रखना है आपको, ठीक है। फिलहाल चिल्ड्रन को आपको डी स्ट्रक्चर कर लेना है और यहाँ पर आपको काम करना है। तो पहले तो आप एक डिव बना लीजिए और इस डिव के अंदर आपको एक और डिव बनाना है और यहाँ पर आपको लिख देना है नैव बार, ठीक है। इस डिव के नीचे आपको एक और डिव बनाना है और यहाँ पर लिख देना है आपको फूटर, नैव बार और फूटर हो गया। अब इन दोनों के बीच में आपको एक और डिव बनाना है और इसमें आपको डिफाइन करना है चिल्ड्रन वाली प्रॉपर्टी को। तो मैंने ऐसे यानी कि करली ब्रैकेट के अंदर आपको चिल्ड्रन को डिफाइन कर देना जो आपने ऊपर की तरफ रिसीव किया था, ठीक है, इस तरीके से। तो ऊपर नेव बार दिखेगा, नीचे फूटर दिखेगा और बीच में आपका चिल्ड्रन दिखेगा।
ये देखिए ना, यहाँ पर नेव बार दिखा, यहाँ पर फुटर दिखा और बीच में जो हमारा कंटेंट है वो दिख रहा है। अगर आप होम पेज खोलेंगे तो होम पेज में भी कुछ ऐसे ही दिखेगा। अब हमें नेव बार को और फुटर को डिज़ाइन कर देना चाहिए, तब ये अच्छा दिखेगा, ठीक है। तो नेव बार जहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर हमें डिज़ाइनिंग का काम करना है। तो फिलहाल हमें लिंक वगैरह इंपोर्ट करना होगा, क्योंकि हमें कुछ कंपोनेंट भी क्लिक करने पे, जैसे कि यहाँ पर है ना ये चीज़, इमेजेस पे क्लिक करते हैं तो इमेजेस खुलता है, प्रोडक्ट्स पे क्लिक करते हैं तो प्रोडक्ट्स खुलता है, ठीक है ना। तो लिंक के वजह से ही खुलता है, तो लिंक कंपोनेंट को इंपोर्ट करेंगे हम रिएक्ट राउटर डॉम के अंदर से। तो ऐसे इंपोर्ट कर लीजिए लिंक कंपोनेंट को रिएक्ट राउटर डॉम के अंदर से। और हमारे पास एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट होगा जिसके लिए हम लूप चलाएंगे। तो एक कांस्टेंट बनाए तरह तरीके से मेन्यूज़ के नाम से, यानी कि मेन्यूज़ के नाम से कांस्टेंट बना लेंगे और इसका वैल्यू एक एरे होगा। इसके अंदर हम फर्स्ट ऑब्जेक्ट प्रिपेयर करेंगे इस तरीके से, लेबल के नाम से प्रॉपर्टी सेट करिए इसके अंदर, और लेबल, लेबल में आप डिफाइन कर दीजिए कि क्या दिखेगा पेज में। तो मैंने होम डिफाइन कर दिया, कॉमा से सेपरेट करेंगे, टू का वैल्यू आप डिफाइन कर दीजिए। टू का वैल्यू इसका मतलब ये हो गया कि इस पर क्लिक करने पे कौन सा पेज खुलेगा। तो मैं होम पेज खोलने वाला हूँ, इसलिए मैंने टू पे होम का वैल्यू डिफाइन, यानी कि मतलब फॉरवर्ड स्लैश डिफाइन कर दिया, इससे होम पेज खुल जाएगा, ठीक है। कॉपी कर लेंगे, इसके ठीक नीचे पेस्ट करेंगे। मैंने इमेजेस के नाम से एक बनाया इस तरीके से, और यहाँ पर मैं डिफाइन कर दूंगा कि जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो इमेजेस दिखेगा। ये दिखाने के लिए है और ये क्लिक करने के लिए है, ठीक है। अब इसी के लिए हम लूप चलाएंगे। कहाँ लूप चलाएंगे? जहाँ पर हमने नेव बार लिख रखा है। तो पहले तो आप इस नेव बार को हटा दीजिए, इंटर कर लीजिए, यूएल को स्टार्ट करिए इस तरीके से, और इस यूएल के अंदर आपको लूप चलाना है। तो एल I start कर लेंगे। अच्छा, लूप चलाएंगे, उसके बाद हम एल I को स्टार्ट करेंगे। तो लूप किसके लिए चलेगा? मेन्यूज़ के लिए। तो ऐसे डिफाइन करिए ज़रा इस तरीके से, menus dot map, map function apply करेंगे, आइटम को रिसीव कर लेंगे, कॉमा ला के इंडेक्स को रिसीव कर लीजिए इस तरीके से। ऐसे डिफाइन करिए और पैरेंथेसिस को असाइन करिए। यहाँ पर मैंने पैरेंथेसिस को असाइन किया है, कर्ली ब्रैकेट मैंने लिखा नहीं लिखा है। तो पैरेंथेसिस जब आप असाइन करेंगे तो यहाँ से आपको रिटर्न करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, यानी कि रिटर्न कीवर्ड आपको यूज नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट कंटेंट यहाँ से रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। अभी आपको एल I start कर लेना है और इस एल I के अंदर सबसे पहले आपको की के नाम से प्रॉपर्टी सेट करना है और की का वैल्यू इंडेक्स डिफाइन कर देना है, यानी कि की का वैल्यू यूनिक रख देना है। और इस एल I के अंदर आपको लिंक कंपोनेंट का यूज करना है, जो भी हमने ऊपर की तरफ इंपोर्ट किया था। इसके बीच में हमें लिखना है आइटम के अंदर से डॉट लेबल, यानी कि ये जो आइटम है इसके अंदर ये सारा ऑब्जेक्ट आएगा, पहला ऑब्जेक्ट, उसके बाद दूसरा ऑब्जेक्ट, उसी ऑब्जेक्ट के अंदर से हमने <clears throat> लेबल प्रॉपर्टी को रीड कर लिया है, ठीक है। और टू का वैल्यू आप डिफाइन कर दीजिए, आइटम डॉट टू ऐसे डिफाइन कर देंगे, ठीक है। नोटिस करिए इस तरीके से हमने लूप चलाया यूएल के अंदर, तो दो एल I बनेगा और एल I के अंदर लिंक टैग, और उसमें जो है लेबल के रूप में जो होम दिख जाएगा और इमेजेस दिख जाएगा, ठीक है। नोटिस करिए यहाँ पर रिलोड किया मैंने, ये देखिए होम पे क्लिक करेंगे तो होम पेज खुलेगा, इमेजेस पे क्लिक करेंगे तो इमेजेस खुलेगा। नोटिस करिए मैंने होम पे क्लिक किया, होम खुला, इमेजेस पे क्लिक करेंगे इमेजेस खुलेगा इस तरीके से, परफेक्ट।
ठीक है, तो अभी हमें इसको डिज़ाइन करना है। अभी ये डिज़ाइन नहीं हुआ है, डिज़ाइन करना है। तो डिज़ाइन करने के लिए हमें क्या करना है, कुछ क्लास वगैरह का यूज करेंगे हम, टेलविंड css का जो क्लास है उसका यूज करेंगे। तो फिलहाल <clears throat> इसके ठीक ऊपर ये जो यूएल है इसके ठीक ऊपर जो डिव है इसमें आ जाइए, क्लास नेम का यूज करिए इस तरीके से, और यहाँ पर आप डिफाइन करिए B G hyphen slate hyphen nine hundred, ये कलर दे दीजिए। तो इससे जो है बैकग्राउंड में कलर आ जाएगा, नोटिस करिए इस तरीके से। मुझे इधर Redux भी लिखना है, इसलिए इसके ठीक नीचे हम एच वन का यूज करेंगे और इसमें Redux को लिख देंगे। मैंने ऐसे लिख दिया। क्लास नेम का यूज करिए इस तरीके से और यहाँ पर डिफाइन करिए टेक्स्ट हाइफन वाइट, ये क्लास लगा दीजिए। उसके साथ साथ आप text hyphen two XL define कर दीजिए इस तरीके से, और फॉन्ट हाइफन बोल्ड डिफाइन कर दीजिए। तो फॉन्ट हाइफन बोल्ड मैंने ये डिफाइन कर दिया। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, नोटिस करिए इस तरीके से दिखा। इसके ठीक नीचे होम और इमेज दिख रहा है, होम इमेज इधर दिखना चाहिए और Redux हमारा इधर दिखना चाहिए। उसके लिए इसका जो मेन कंटेनर ये है इसमें आपको फ्लेक्स लगाना होगा। तो फिलहाल मेन कंटेनर में आ जाइए और यहाँ पर फ्लेक्स का यूज करिए। तो मैंने ऐसे फ्लेक्स डिफाइन कर दिया, जस्टिफाई हाइफन ऐसे डिफाइन कर दिया, अराउंड जस्टिफाई अराउंड ऐसे डिफाइन कर देना है, आइटम्स सेंटर डिफाइन कर देना है। तो ये सब टेलविंड css की क्लास है, ठीक है ना, आइटम्स सेंटर और जस्टिफाई अराउंड। तो इससे क्या होगा, Redux इधर दिखेगा और ये दोनों आपका इधर आ जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों ऊपर नीचे दिख रहा है, इसका मतलब हमें इसको हॉरिजॉन्टल करना होगा। अभी ये वर्टिकल दिख रहा है, एक के नीचे एक दिख रहा है, तो हॉरिजॉन्टल करने के लिए इसका जो मेन कंटेनर है उसमें आपको फ्लेक्स लगाना है, ठीक है। तो फिलहाल यूएल इसका मेन कंटेनर है, क्लास नेम का यूज करिए और इसमें फ्लेक्स को डिफाइन कर दीजिए इस तरीके से। नोटिस करिए फ्लेक्स लगने की वजह से ये ऐसा दिख रहा है। अब ये इस इन दोनों के बीच में हमें गैप चाहिए, तो हम क्या कर सकते हैं, गैप वगैरह दे सकते हैं, नहीं तो इस एल आई के अंदर हम पैडिंग दे सकते हैं। तो एक काम करिए ज़रा यहाँ पर आ जाइए, पहले तो ये जो लिंक है इसमें क्लास नेम का यूज करिए और टेक्स्ट वाइट लगा दीजिए, यानी कि इसका जो कलर है वो वाइट हो जाए। और ये जो एल आई है इसमें आपको क्लास नेम का यूज करना है और कुछ पैडिंग देना है, ठीक है। तो फिलहाल एल आई में आ जाइए और क्लास नेम का यूज करिए, पी हाइफन सिक्सटीन ऐसे डिफाइन कर दीजिए, या पी सिक्स डिफाइन करिए, सिक्सटीन नहीं, इस तरीके से। और आपको होवर लगाना है इस पर, तो ऐसे डिफाइन करेंगे hover colon B G hyphen indigo ऐसे डिफाइन कर दीजिए कलर, और हाइफन फाइव हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड दे दीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। नोटिस करिए मैंने एल आई में ये क्लास लगाया है और लिंक में मैंने टेक्स्ट वाइट डिफाइन किया है। तो अभी क्या होगा, जब हम इस पर कर्सर लेके जाएंगे तो ये देखिए होवर होवर करने पे बैकग्राउंड कलर चेंज होगा, ठीक है। तो ये इसके वजह से हो रहा है, यानी कि जो हमने होवर लिखा ना, hover colon B G indigo six hundred, indigo colour का नाम है, ये सब टेलविंड की website पे आपको दिख जाएगा, आपको जो है टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। फिलहाल जैसे काम किया जा रहा है, अगर आपको टेलविंड नहीं आता तो वैसे ही काम करिए जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। कैपिटलाइज लिखेंगे ताकि सभी, यानी कि जो वर्ड है हमारे सभी का फर्स्ट लेटर कैपिटल हो जाए। ये देखिए ना इस तरीके से। आप इसको बोल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ऐसे लिखेंगे Font hyphen semi bold define कर दीजिए, यानी कि ज़्यादा बोल्ड नहीं करेंगे, सेमी बोल्ड करेंगे, हल्का बोल्ड होगा। ये देखिए इस तरीके से दिखाइए, परफेक्ट। <clears throat> ठीक है, अब हम आगे काम करेंगे। तो थोड़ा फुटर को भी डिज़ाइन कर लेते हैं। ये जो फुटर लिखा हुआ है, नीचे की तरफ आ जाइए। फुटर कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा फुटर आपका। पहले तो इस फुटर को कंट्रोल एक्स कर लीजिए, एच वन का यूज करिए और एच वन के बीच में आपको फुटर को डिफाइन कर देना है। एच वन में आपको क्लास नेम का यूज करना है, टेक्स्ट हाइफन वाइट सबसे पहले डिफाइन कर दीजिए। उसके साथ साथ आपको text hyphen six XL define कर देना है, यानी कि थोड़ा सा फॉन्ट साइज बढ़ा देंगे और फॉन्ट हाइफन बोल्ड डिफाइन कर देंगे, ऐसे डिफाइन कर दीजिए। इतना लगाने के बाद ये जो डिव होगा इसमें आपको क्लास नेम का यूज करना है, B G hyphen slate hyphen nine hundred ये कलर दे दीजिए और पी हाइफन ट्वेल्व दे दीजिए इस तरीके से, या थर्टी टू दे दीजिए ज़्यादा, यानी कि थोड़ा ज़्यादा देंगे पैडिंग। नोटिस करिए फुटर भी हमारा डिज़ाइन हो जाएगा इस तरीके से, और हमारा जो यानी कि नेब बार है वो भी डिज़ाइन हो चुका है इस तरीके से। इमेजेस पे क्लिक करेंगे इमेजेस दिखेगा, अच्छा ठीक है ना। और होम पेज पे क्लिक करेंगे तो होम पेज के अंदर हमें ये सब दिखेगा, ठीक है, इस तरीके से परफेक्ट। ठीक है, मुझे यहाँ पर लॉगिन का एक कंपोनेंट बनाना है, यानी कि लॉगिन के लिए भी मेन्यू बनाना है, जैसे यहाँ पर बना हुआ है लॉगिन के लिए। जैसे मैं लॉग आउट कर दूँ तो दिखेगा, ये देखिए लॉगिन, लॉगिन के नाम से बना हुआ है और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ये पेज हमें बनाना है लॉगिन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमें, हमें हमारे पास सबसे पहले कुछ होना चाहिए क्लिक करने के लिए, यानी कि मेन्यू होना चाहिए ना, जैसे अभी इमेजेस के लिए है, होम के लिए है, वैसे लॉगिन के लिए भी होना चाहिए। तो उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, मेन्यू बढ़ा देंगे हम। कहाँ बढ़ाएंगे मेन्यू? ऊपर की तरफ जो आपका मेन्यूज वाला ऑब्जेक्ट है ये वाला, इसी के अंदर एक और ऑब्जेक्ट बढ़ा देंगे, ठीक है। यानी कि एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है ना ये, इसके अंदर एक और ऑब्जेक्ट बढ़ाइए, यहाँ पर लॉगिन लिख दीजिए और इस पर क्लिक करने पे क्या खुलेगा वो डिफाइन कर दीजिए। मैंने डिफाइन कर दिया कि लॉगिन पे जब क्लिक करेंगे तो लॉगिन वाला राउट एक्सेस होगा। नोटिस करिए लॉगिन आ गया ना यहाँ पर। अभी क्लिक करेंगे तो लॉगिन का हमारे पास डिफिनेशन नहीं है, इसलिए देखिए 404 नॉट फाउंड इस तरीके का मैसेज आ रहा है। तो ये जो 404 नॉट फाउंड है इसको भी मैं कस्टमाइज करना चाहता हूँ, यानी कि मैं अपने अकॉर्डिंग इसको दिखाना चाहता हूँ, डिज़ाइन करना चाहता हूँ। तो कैसे करेंगे वो भी समझ लीजिए जरा आप, ठीक है। तो फिलहाल कंपोनेंट फोल्डर के अंदर आ जाओ, एक नया फोल्डर बनाओ 404 के नाम से, और इस 404 के अंदर आपको इंडेक्स डॉट जे के नाम से फाइल बना लेना है इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर काम करना है। तो पहले तो आप कांस्टेंट बना दो इस तरीके से नॉट फाउंड के नाम से, ऐसे मैंने नॉट फाउंड के नाम से कांस्टेंट बनाया। कॉलबैक फंक्शन का डिफिनेशन करेंगे और यहाँ पर हम एक्सपोर्ट डिफॉल्ट इस कीवर्ड का यूज करेंगे, नॉट फाउंड को हम यहाँ से एक्सपोर्ट कर टर्मिनेट कर देंगे। यहाँ पर आ जाएंगे, रिटर्न कीवर्ड का यूज करेंगे इस तरीके से, पैरेंथेसिस असाइन करेंगे और इसके अंदर फ्रेगमेंट को स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हम एक डिव के अंदर चीज़ों को डिफाइन करेंगे। तो फिलहाल मैंने एक डिव का यूज किया, इसके अंदर आपको क्लास नेम का यूज करना है, डिव के अंदर फ्लेक्स डिफाइन कर देना है जस्टिफाई हाइफन सेंटर डिफाइन कर देना है, जस्टिफाई सेंटर और आइटम्स हाइफन सेंटर ये डिफाइन कर देना है। इस तरीके से डिफाइन कर दीजिए। इसके साथ साथ आपको इसमें जो है मिनिमम हाइट स्क्रीन देना है, तो min hyphen H hyphen screen ये इसकी हाइट दे दीजिए, ठीक है। मिन हाइट स्क्रीन ये डिफाइन कर देना आपको, ठीक है। उसके बाद आपको इसके बीच में आ जाना है, एच वन का यूज करना है इस तरीके से, और यहाँ पर लिखना है आपको फोर जीरो फोर और ऐसे इसको डिफाइन करिएगा और ऑपरेटर का सिंबल दे दीजिए, पेज नॉट फाउंड, ऐसे मैंने मैसेज दे दिया, ठीक है। तो कुछ भी मैसेज दिया जा सकता है, फिलहाल मैंने ये मैसेज दे दिया। इसको भी थोड़ा डिजाइन कर देंगे, तो क्लास नेम का यूज करिए, text hyphen grey hyphen five hundred, ये मैंने क्लास दे दिया, या फोर हंड्रेड आप दे सकते हो, ठीक है। फोर हंड्रेड ही दे दीजिए, थोड़ा हल्का कलर रहेगा, अच्छा रहेगा। और आप फॉन्ट बोल्ड कर दीजिए, तो फॉन्ट हाइफन बोल्ड ये मैंने डिफाइन कर दिया, ठीक है। तो इतना डिजाइन कर दिया हमने, एक्सपोर्ट कर दिया इस चीज़ को। ऐप डॉट जे एस के अंदर आ जाइए, जहाँ पर आपने राउटिंग का Code कर रखा है, ये देखिए इसी के ठीक नीचे लास्ट वाले को आप यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते हो इस तरीके से, यानी कि मैंने कॉपी पेस्ट किया इस तरीके से। और यहाँ पर आपको स्लैश एस्टिक को डिफाइन करना है, स्लैश एस्टिक यानी कि जब राउट नहीं रहेगा, कोई भी राउट नहीं रहेगा तो क्या खुलेगा वो यहाँ पर डिफाइन करेंगे। तो लेआउट के अंदर मैं नॉट फाउंड को खोल दूंगा, ठीक है। तो नॉट फाउंड आपको इंपोर्ट करना होगा ऊपर की तरफ, ये देखिए। तो एस्टिक पाथ देने का मतलब ये हो गया कि इनके अलावा अगर कुछ आता है, यानी कि इमेजेज या लॉगिन के अलावा कुछ आता है तो क्या होगा, ठीक है। फिलहाल अभी लॉगिन का वो हमने राउटिंग नहीं किया है, इसलिए ये वाला राउट एग्जीक्यूट करेगा। और यहाँ पर नॉट फाउंड को आपको इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। तो अभी नोटिस करिए क्या होगा यहाँ पर, ये देखिए four zero four page not found, क्योंकि लॉगिन का अभी आपने राउटिंग नहीं किया है। यहाँ पर लॉगिन खोल लेना, अभी इमेजेस खोलेंगे तो खुलेगा, लॉगिन खोलने की कोशिश करेंगे तो four zero four page not found इस तरीके का मैसेज आया, ठीक है। तो इसको आपने कैसे कस्टमाइज किया, अभी तक कैसे मैसेज आ रहा था, अगर हमने इसका यूज ना किया होता, यानी कि ये चीज़ हम ना डिफाइन कर रहे होते तो कैसे मैसेज आ रहा था अभी, इस तरीके से नोटिस करिए, इस तरीके का मैसेज आ रहा था। अभी हमने इसको कस्टमाइज करना सीखा। अगर आप एस्टिक राउट देते हो फॉरवर्ड स्लैश एस्टिक, इसका मतलब ये हो गया कि ये उसके लिए काम करेगा जिसका डेफिनेशन नहीं हुआ है। अब यहाँ पर आप कुछ भी लिख दीजिए, अगर इसका डेफिनेशन नहीं है तो ये पेज नॉट फाउंड उसके लिए काम करेगा, ठीक है। फिलहाल अभी हमें लॉगिन का कंपोनेंट बनाना है, यानी कि लॉगिन पे क्लिक करने के बाद लॉगिन खुलना चाहिए। लॉगिन का कंपोनेंट बनाएंगे तभी तो लॉगिन खुलेगा, इसीलिए आपको लॉगिन के नाम से एक नया कंपोनेंट बनाना है सीएमपी फोल्डर के अंदर। तो आइए ज़रा यहाँ पर लॉगिन के नाम से फोल्डर बनाइए और इस लॉगिन के अंदर आपको इंडेक्स डॉट जे एस एक्स के नाम से फाइल बना लेना है। तो ऐसे मैंने बनाया इंडेक्स डॉट जे एस एक्स इसके नाम से फाइल, ठीक है, यहाँ पर। और यहाँ पर मैं कुछ Code करूँगा। तो फिलहाल फोर जीरो फोर को कट कर दीजिए, लेआउट को खुला रहने दीजिए, ऐप डॉट जे एस को भी कट कर दीजिए, सब कुछ कट कर दीजिए। लॉगिन के अंदर काम करना है, लॉगिन के नाम से फोल्डर बनाइए इस तरीके से, और यहाँ पर मैं एच वन का यूज करता हूँ इस तरीके से, और यहाँ पर मैं लॉगिन लिख दूँगा। सॉरी, लॉगिन के नाम से आपको फंक्शन बनाना है, और फ्रेगमेंट फ्रेगमेंट के अंदर आपको एच वन के अंदर लॉगिन डिफाइन करना है और लॉगिन को आपको एक्सपोर्ट कर देना है इस तरीके से। इतना ही काम करना है आपको फिलहाल अभी। अब आपको इसको इंपोर्ट करना है ऐप के अंदर, क्योंकि हमें इसके लिए राउटिंग का Code करना होगा। तो ये रहा आपका ऐप डॉट जे एस। जिस तरीके से आपने लेआउट को इंपोर्ट किया है, नॉट फाउंड को इंपोर्ट किया, इमेजेस को इंपोर्ट किया, वैसे ही आप लॉगिन को भी इंपोर्ट कर लीजिए। तो मैंने लॉगिन को इंपोर्ट कर लिया। अब इसके लिए भी हम राउटिंग का Code कर देंगे। जैसे इमेजेस का राउट है वैसे ही आप इसको कॉपी पेस्ट करिए और यहाँ पर लॉगिन के लिए राउट बना दें। तो मैंने लॉगिन डिफाइन कर दिया और लॉगिन पे क्लिक करने पे क्या खुलेगा, लॉगिन कंपोनेंट हमारे पास वो खुलेगा। इस तरीके से डिफाइन कर दीजिए। कभी भी एस्ट्रिक वाला जो राउट होगा वो सबसे लास्ट में होगा, याद रखिएगा, इसको लास्ट में ही रखिएगा, ठीक है। ये उसके लिए होता है जिसका आपने डिफिनेशन नहीं किया है, ठीक है। यानी कि अगर हम राउट में कुछ गलत लिखें, जैसे अभी लॉगिन लिखा हमने तो ये लॉगिन खुल गया, लॉगिन कंपोनेंट हमारा, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर कुछ गलत लिख दें तो पेज नॉट फाउंड वाला ये खुलेगा। तो ये एस्ट्रिक वाला जो आपका ऑब्जेक्ट होगा इसको लास्ट में रखिएगा, ठीक है। फिलहाल लॉगिन पे हम काम कर रहे थे, लॉगिन खुल चुका है। अब लॉगिन का हम डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। तो लॉगिन के अंदर आ जाइए, यानी कि लॉगिन वाले के अंदर आ जाएंगे और डिज़ाइनिंग का काम करेंगे। तो ये रहा आपका लॉगिन वाला पेज। आप ऐप डॉट जी इसको कट कर दीजिए, इसके अंदर जो एच वन लिखा होता है इसको हटा दीजिए। डिव टैग का यूज करेंगे और इसके अंदर हम कुछ क्लास वगैरह का डिफाइन यानी कि यूज करेंगे, क्लास डिफाइन करेंगे। फ्लेक्स डिफाइन कर दीजिए इस तरीके से, जस्टिफाई हाइफन सेंटर डिफाइन कर देंगे, क्योंकि इसके अंदर जो कंटेंट चाहिए वो हमें सेंटर में चाहिए। आइटम्स हाइफन सेंटर, तो ये जो भी मैं क्लास लिख रहा हूँ ये सब टेलविंड css की क्लासेस हैं, ऐसे डिफाइन कर दीजिए आइटम सेंटर। आपका जो क्लास है वो अगर बड़ा हो रहा है तो आप इंटर करके भी लिख सकते हो इस तरीके से, ठीक है। तो अगर सपोज करो इतना क्लास हो गया तो यहाँ पर आप स्पेस दीजिए और इंटर कर दीजिए इस तरीके से। फिर यहाँ पर लिखना शुरू करिए, आइटम सेंटर हो गया, min hyphen H hyphen screen यानी कि मिनिमम हाइट हम स्क्रीन डिफाइन कर देंगे और B G hyphen red hyphen three hundred define कर दिया इस तरीके से, ठीक है। देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। ये देखिए बैकग्राउंड कलर रेड दिखा, इतना ज़्यादा रेड नहीं करना है मुझे, इसको कम करिए, अब फिफ्टी कर दीजिए, हल्का रेड करना है। ये देखिए फिफ्टी होगा, बिल्कुल हल्का रेड होगा। इस तरीके से आपको डिफाइन करना है। अब इसके बीच में हमें काम करना है। फिलहाल जो डिव है इसके बीच में, यानी कि ये देखिए यहाँ पर आपका ये डिव स्टार्ट हुआ और ये डिव आपका क्लोज हुआ, तो इसके बीच में यहाँ पर काम करेंगे, ठीक है। मैंने वो तो इंटर कर दिया ताकि क्लासेस आपको सही से दिखें परफेक्ट। अब इसके अंदर आपको एक डिव और लेना है, इसमें आपको क्लास नेम का यूज करना है इस तरीके से, बीजी हाइफन वाइट दे देना है, क्लास बीजी वाइट इस तरीके से, क्योंकि मुझे एक कार्ड की तरह कुछ बनाना है। राउंडेड डिफाइन करना है इस तरीके से, hyphen L G rounded L G define कर देंगे और पी हाइफन एट डिफाइन कर देंगे, यानी कि पैडिंग एट। नोटिस करिए बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा बॉक्स बनेगा, ये देखिए इस तरीके से बना हुआ है। इसमें हमें कुछ विड्थ देना है, तो आप यहाँ पर W hyphen ninety six define करिए, यानी कि विड्थ नाइन्टी सिक्स डिफाइन कर देंगे इस तरीके से। और यहाँ पर हम शेडो भी डिफाइन करेंगे, तो shadow hyphen L G define कर दिया। अच्छा, स्पेस देके कभी भी लिखा करिए क्लास को, तो मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया शेडो हाइफन एल जी, तो इस पर शेडो भी आ जाएगा और इसका विड्थ बढ़ जाएगा। ये देखिए ना, इस तरीके से दिखा। अब इसके अंदर हमें इस तरीके से लॉगिन को डिज़ाइन करना है, जैसे यहाँ पर डिज़ाइन है वैसे ही कुछ डिज़ाइन करना है। पेशेंस रखिए, थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, लेकिन आप चीज़ें एक्यूरेट सीखेंगे। आपको Redux और यूज स्टेट, ये इन सब चीज़ों में जो कन्फ्यूजन रहता है कि कहाँ Redux यूज होगा कहाँ यूज स्टेट होगा, वो सारे कन्फ्यूजन आपके दूर होने वाले हैं, ठीक है, इस project को कंप्लीट करते करते, क्योंकि आप लॉगिन पे भी काम करना सीखोगे, ठीक है। और आपको एडमिन पैनल कैसे खोलना है लॉगिन होने के बाद, कैसे प्रोफाइल पेज खोलना है लॉगिन होने के बाद, ये सारी चीज़ें आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल इसके अंदर डिज़ाइन करना है, तो ये जो डिव होगा इसके बीच में आना होगा हमें, तो इंटर कर लेंगे यहाँ पर और इसके बीच में काम करेंगे हम। तो फिलहाल आप एक काम करिए, एच वन का यूज करिए इस तरीके से और इसके बीच में यहाँ पर लॉगिन लिख दीजिए। एच वन से मैंने लॉगिन लिख दिया। फॉर्म टैग को स्टार्ट करेंगे इस तरीके से, यानी कि हमारे पास फॉर्म टैग होता है उसको स्टार्ट कर लेंगे। एक्शन का कोई काम नहीं तो आप एक्शन हटा दीजिए इस तरीके से। इस फॉर्म टैग के बीच में हमें डिफाइन करना है। पहले तो एक डिव ले लीजिए, इस डिव के अंदर हमें ऐसे लेबल टैग को स्टार्ट कर लेना है, लेबल टैग को क्लोज कर लेंगे और यहाँ पर आपको यूज़र नेम लिख देना है इस तरीके से मैंने लिखा, ठीक है। इसके ठीक नीचे हम इनपुट फील्ड को स्टार्ट करेंगे और टाइप का वैल्यू ईमेल कर देंगे इस तरीके से। इसमें हम रिक्वायर्ड भी लगाएंगे तो इंटर कर लेंगे हम ऐसे, यानी कि यहाँ पर आप इंटर कर सकते हो। क्लास नेम भी लिखना है, रिक्वायर्ड भी लिखना है, इसलिए मैंने इंटर कर लिया। तो रिक्वायर्ड प्रॉपर्टी का यूज करिए और इसका वैल्यू ट्रू कर दीजिए। प्लेस होल्डर को डिफाइन कर दीजिए user at the rate Gmail dot com, ठीक है। इस तरीके से मैंने डिफाइन कर दिया, परफेक्ट। तो यूजर नेम मैंने लिख दिया, प्लेस होल्डर लिख दिया। यहाँ पर दिखेगा ये, ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इसको हमें डिज़ाइन करना होगा तब ये परफेक्ट दिखेगा, ठीक है। तो फिलहाल जो एच वन है उस पर आपको कुछ करना है, उसके बाद हम नीचे की चीज़ों पे काम करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर एच वन है हमारा, क्लास नेम का यूज करिए इस तरीके से और इसका जो टेक्स्ट है उसको थोड़ा बड़ा कर दिए, text hyphen two XL define कर देंगे इस तरीके से। इसके बाद आपको font hyphen semi bold define करना है, तो ऐसे डिफाइन कर दीजिए फॉन्ट हाइफन सेमी बोल्ड। इसके साथ साथ हम टेक्स्ट हाइफन स्लेट हाइफन जो है 800 ये कलर डिफाइन कर देंगे, ठीक है। तो इतना क्लास आपको एच वन में लगाना है, तो आपका जो लॉगिन होगा वो थोड़ा सा अच्छा दिखेगा, जो यानी कि जो कंटेंट लिखा होता है ना लॉगिन, ये अब हमें अच्छा दिख रहा है, परफेक्ट। अब जो डिव टैग है जिसमें आपका लेबल और इनपुट फील्ड बंद है, इसके लिए काम करना है। क्लास नेम का यूज करिए और इस डिव में आपको पहले तो आपको फ्लेक्स डिफाइन कर देना है और उसके बाद आपको फ्लेक्स हाइफन कॉल डिफाइन कर देना है। तो अभी एक दूसरे के बगल में आ रहा था, अब ये देखिए नीचे आ गया है ना इस तरीके से फ्लेक्स कॉल की वजह से। अब हम इसको डिजाइन कर लेंगे, फिर हम आगे काम करेंगे। तो फिलहाल <clears throat> ये जो लेबल टैग है इसमें आपको कुछ क्लासेस का यूज करना है। तो क्लास नेम का यूज करिए लेबल टैग में और text hyphen slate hyphen eight hundred ये सिक्स हंड्रेड ये कलर दे दीजिए इस लेबल के अंदर। और आप चाहें तो फॉन्ट हाइफन सेमी बोल्ड दे सकते हैं, तो मैंने फॉन्ट हाइफन सेमी बोल्ड दे दिया इस तरीके से, ठीक है। इसमें भी क्लास नेम का यूज करेंगे, यानी कि जो हमारा इनपुट फील्ड है क्लास नेम को डिफाइन करिए, पी हाइफन टू डिफाइन कर दीजिए इस तरीके से। बॉर्डर दे देना है ताकि बॉर्डर आ जाए। बॉर्डर का कलर भी हम डिफाइन कर दूँ, border hyphen slate hyphen टू हंड्रेड ये कलर दे दीजिए बॉर्डर का। इसके साथ साथ आपको राउंडेड भी डिफाइन करना है ताकि जो कॉर्नर है वो थोड़ा राउंडेड दिखे। ये देखिए ना, इस तरीके से परफेक्ट यूज़र नेम दिखा और इन दोनों के बीच में थोड़ा सा हमें गैप देना चाहिए। तो आप ऊपर की तरफ यानी कि जो मेन डिव है आपका ये वाला, इसमें आपको आना है gap hyphen Y hyphen two define कर देना है, यानी कि गैप टॉप बॉटम टू। ये देखिए थोड़ा गैप आ जाएगा यूज़र नेम और इनपुट फील्ड के बीच में, ठीक है, परफेक्ट। तो कुछ इसी तरीके से हमें, अच्छा इसमें हमने रिक्वायर्ड लगाया था, हाँ रिक्वायर्ड लगा हुआ है, अगर नहीं लगा हुआ तो रिक्वायर्ड भी आपको लगा देना है इस तरीके से, परफेक्ट। ये जो आपका डिव है, यानी कि ये जो डिव है हमारा, इसको कॉपी कर लेना, कंट्रोल सी करके इसके ठीक नीचे पेस्ट करना है और जहाँ पर आपका लेबल में यूज़र नेम लिखा हुआ था यहाँ पर आपको पासवर्ड लिख देना है, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ पर आपने टाइप में ईमेल दिया था यहाँ पर भी आपको पासवर्ड कर देना है। रिक्वायर्ड रहेगा, प्लेस होल्डर में आपको एस्टिक का सिंबल देना है, तो ऐसे एस्टिक को डिफाइन कर दीजिए। यहाँ पर डबल कोट छूट गया, ऐसे एस्टिक डिफाइन कर देंगे, ठीक है ना। और बाकी सारा क्लास वगैरह वैसे ही रहेगा। देख लेते हैं एक बार रिलोड करके, ये देखिए पासवर्ड बन गया। अब हमें जो है इन कंटेंट के बीच में गैप चाहिए, यानी कि पासवर्ड के ऊपर थोड़ा गैप चाहिए, ठीक है ना, ताकि ये अच्छा दिखे, परफेक्ट। तो इसका जो मेन कंटेनर है नोटिस करिए, एक डिव है आपका ये वाला जिसमें पासवर्ड है और एक डिव आपका ईमेल वाला है, दो डिव है। इन दोनों का मेन कंटेनर ये है। इसमें फॉर्म में आपको क्लास नेम का यूज करना है। पहले तो आप फ्लेक्स डिफाइन कर दीजिए। जब आप फ्लेक्स का यूज करते हो ना तो ये एक दूसरे के बगल में आ जाएगा। ये देखिए फ्लेक्स कॉलम डिफाइन करेंगे तो एक दूसरे के नीचे आ जाएगा। तो ऐसे डिफाइन कर दीजिए फ्लेक्स कॉलम, ये देखिए आ गया। अब आपको इसमें गैप डिफाइन कर देना है, तो गैप हाइफन वाई, हमें टॉप बॉटम से सिर्फ गैप देना है, इसलिए मैंने गैप वाई फोर डिफाइन कर दिया इस तरीके से, परफेक्ट। तो अभी टॉप बॉटम से गैप आ जाएगा, ये देखिए परफेक्ट। लॉगिन और यूज़र नेम के बीच में गैप चाहिए, तो लॉगिन और यूज़र नेम के बीच में गैप देने के लिए इसका जो डिव है, यानी कि जो देखिए नोटिस करिए एच वन यहाँ पर है और इसका डिव ये वाला है, ठीक है, जिसमें बीजी वाइड लगा हुआ है, इसमें फ्लेक्स लगाइएगा इस तरीके से। और यहाँ पर आपको फ्लेक्स कॉल भी कर देना है ताकि एक दूसरे के बगल में ना आ जाए। उसके बाद आपको gap hyphen Y hyphen four यहाँ पर भी डिफाइन कर देना है, गैप वाई फोर। तो लॉगिन और यूज़र नेम के बीच में भी गैप आ जाएगा। नोटिस करिए गैप नहीं आया, फ्लेक्स मैंने डिफाइन किया है गैप वाई फोर। अच्छा गैप वाई फोर लिखना है यहाँ पर, स्पेलिंग मिस्टेक हो गया था, तो ये देखिए अभी यहाँ पर गैप आ गया। मुझे लॉगिन के ऊपर का जो गैप है वो कम चाहिए थोड़ा, लॉगिन के ऊपर ज़्यादा गैप है। तो इसका जो मेन कंटेनर है जिसमें आपने पैडिंग एड डिफाइन किया था, ये रहा पैडिंग एड, ठीक है, इसमें आपको पैडिंग पी एक्स एट कर देना है इस तरीके से और पी वाई सिक्स कर देना है, ऐसे define P X eight P Y six, padding eight जहाँ था पी एक्स कर दीजिए और पी वाई सिक्स भी लगा दीजिए। ये अब थोड़ा लॉगिन के ऊपर का जो गैप है वो कम दिखेगा इस तरीके से, परफेक्ट। इसके ठीक नीचे मुझे एक बटन बनाना है, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाइए, ये जो डिव होगा इसके ठीक नीचे आपको बटन का काम करना है। तो बटन स्टार्ट करेंगे, इसमें हम लिख देंगे सबमिट या लॉगिन लिख दीजिए, तो मैंने ऐसे लॉगिन लिख दिया, ठीक है। इस बटन में हम क्लास नेम का यूज करेंगे और कुछ क्लास वगैरह को डिफाइन करेंगे। तो फिलहाल बीजी हाइफन इंडिगो इंडिगो हाइफन फाइव हंड्रेड ये कलर दे दीजिए। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर P X hyphen six define करना है, यानी कि पैडिंग लेफ्ट राइट और पैडिंग टॉप बॉटम भी डिफाइन करना है। तो पी वाई टू डिफाइन कर देंगे, पैडिंग टॉप बॉटम हो जाता है ये। पी वाई का मतलब टेक्स्ट, इसके अंदर का जो टेक्स्ट है वो वाइट कर दीजिए इस तरीके से, और फॉन्ट हाइफन सेमी बोल्ड कर दीजिए। तो फॉन्ट हाइफन सेमी बोल्ड ये डिफाइन कर देंगे, ठीक है। इतना क्लास आपको लगा देना है बटन के अंदर, तो जो बटन बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। मुझे यहाँ पर नोटिस करिए टेक्स्ट एरिया भी है, ये भी बनाना है और बटन भी बनाना है, इसलिए इस बटन को हम एक डिव से लॉक कर देंगे। तो ये जो बटन है इसको कंट्रोल एक्स कर लीजिए, एक डिव स्टार्ट करिए और इस डिव के अंदर आप बटन को रखिए। तो अभी नोटिस करिए ये इस तरीके से दिखेगा। मुझे एक साइड में टेक्स्ट यानी कि वो भी बनाना है चेक बॉक्स, तो इसके ठीक ऊपर एक और डिव ले लेंगे, यानी कि जो बटन है इसके ठीक ऊपर आ जाइए, एक डिव लीजिए, इसके अंदर आपको काम करना है, ठीक है। <clears throat> फिलहाल इसके अंदर यानी कि जो हमारा बट, डिव टैग है इसके अंदर आ जाओ, बटन है ना इसके ठीक ऊपर। पहले तो हम बटन में कुछ क्लास लगा देते हैं, सॉरी ये जो डिव है इसमें कुछ क्लास लगा देते हैं, फिर हम इसके अंदर काम करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्लास नेम का यूज करिए डिव के अंदर, और पहले तो आप फ्लेक्स डिफाइन करिए इस तरीके से, जस्टिफाई ऐसे डिफाइन कर दीजिए, जस्टिफाई हाइफन बिटवीन ये डिफाइन कर दीजिए। उसके साथ साथ आपको आइटम्स हाइफन सेंटर डिफाइन कर देना है, यानी कि अब इसके अंदर दो कंटेंट होने वाले, एक तो आपका चेक बॉक्स होने वाला है, एक बटन होने वाला है। तो हमने फ्लेक्स डिफाइन किया ताकि एक दूसरे के बगल में रहे, जस्टिफाई बिटवीन ताकि दोनों के बीच में बराबर गैप रहे, और आइटम सेंटर यानी कि सेंटर में रहे, ठीक है। अब आपको डिव लेना है और इसमें इनपुट टैग को डिफाइन करना है। तो मैंने एक डिव ले लिया और इसके अंदर हमें इनपुट स्टार्ट कर लेना है, टाइप का वैल्यू हमें चेक बॉक्स कर देना है, तो ऐसे डिफाइन कर दिया चेक बॉक्स टाइप का वैल्यू, ठीक है। और इसमें आपको नेम कीवर्ड का यूज करना है, रिमेंबर लिख देना है, ठीक है। तो आप चाहे स्मॉल लेटर में लिख दीजिए या कैपिटल लेटर में लिख दीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैंने रिमेंबर लिख दिया। अच्छा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, मैं ठीक कर देता हूँ। मैंने ऐसे लिख दिया रिमेंबर, ठीक है। और इसके ठीक नीचे लेबल को स्टार्ट कर लेंगे। तो मैंने लेबल को स्टार्ट किया, लेबल को क्लोज कर लेंगे और यहाँ पर आप लिख दीजिए रिमेंबर मी, इस तरीके से मैंने रिमेंबर मी लिख दिया, ठीक है, परफेक्ट। थोड़ा सा डिज़ाइन करेंगे, तो डिज़ाइन करने के लिए जो लेबल अभी देख लेते हैं कैसा दिख रहा है ये। ये देखिए चेक बॉक्स दिखा और रिमेंबर मी टेक्स्ट दिखा, दोनों के बीच में गैप चाहिए। तो ये जो इसका मेन कंटेनर होगा ये वाला, ठीक है, इसमें आपको क्लास नेम का करना है, फ्लेक्स डिफाइन करना है। तो फ्लेक्स जब आप देंगे तो ये एक दूसरे के बगल में आ जाएगा, ये देखिए ना इस तरीके से। और गैप आपको देना है, तो गैप देने के लिए आप यहाँ पर गैप एक्स का यूज करिएगा, गैप हाइफन एक्स, एक्स का मतलब हॉरिजॉन्टल गैप, ठीक है ना। और यहाँ पर मैंने डिफाइन कर दिया टू, गैप एक्स टू और आइटम्स हाइफन सेंटर, ये भी डिफाइन कर देना आपको, ठीक है। तो नोटिस करिए इस तरीके से ये हमें दिख जाएगा, यानी कि दोनों के बीच में गैप आ जाएगा, रिमेंबर मी हमें कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो ये हमने डिज़ाइन कर लिया। लेबल में आप थोड़ा सा कलर वगैरह लेबल का चेंज कर सकते हो, यानी कि इस कलर में दे सकते हो लेबल को। तो क्लास नेम का यूज करिएगा और यहाँ पर आप टेक्स्ट हाइफन स्लेट हाइफन सिक्स हंड्रेड ये कलर दे दीजिए। इसके साथ साथ आप font hyphen semi bold define करिए ताकि जो फॉन्ट है वो भी बोल्ड हो जाए, इस तरीके से दिखेगा ये। परफेक्ट, ठीक है। अब हमें इसका यानी कि नोटिस करिए थोड़ा सा जो डिव है इसको थोड़ा सा और ऊपर से मूव करना है। तो इसका जो मेन डिव होगा जिसमें आपने फ्लेक्स जस्टिफाई बिटवीन डिफाइन किया था, इसमें आपको M T hyphen one define करना है, यानी कि मार्जिन टॉप वन, तो थोड़ा सा ये ऊपर से नीचे मूव हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है, परफेक्ट। अब इसका हमें स्टेट हैंडल करना है, तो स्टेट हैंडल हम दो तरीके से करते हैं, एक तो हम ग्लोबल स्टेट हैंडल करते हैं, एक तो हम लोकली स्टेट हैंडल करते हैं। तो फिलहाल ये जो यूज़र नेम है और ये जो पासवर्ड है इसको मुझे इसी पेज में, यानी कि यही हमें रिक्वायर है इस चीज़ का, हमें इसको यूज़र नेम पासवर्ड का पूरे पेज में रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि इमेजेस के अंदर हमें यूज़र नेम पासवर्ड का क्या काम, हमें होम के अंदर यूज़र नेम पासवर्ड का क्या काम, यूज़र नेम पासवर्ड का तो यहीं पर काम होगा ना लॉगिन के अंदर, ठीक है। तो इसका हम लोकली स्टेट हैंडल करेंगे। तो लोकली स्टेट हैंडल करने के लिए हम यूज स्टेट का यूज करते हैं और ग्लोबली स्टेट हैंडल करने के लिए हम Redux का यूज करते हैं, ठीक है। तो इस project को कंप्लीट करते करते आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि कहाँ पर आपको Redux का यूज करना चाहिए, कहाँ पर आपको यूज स्टेट का यूज करना चाहिए स्टेट को हैंडल करने के लिए। पेशेंस रखना है, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा क्योंकि एक एक चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप डिजाइनिंग भी करवाया जा रहा है, तो थोड़ा सा तो टाइम लगेगा ही, इसलिए पेशेंस रखना है और जितना काम करवाया जा रहा है उतना करना है। एक एक वीडियो डेली जाएगा, उसको देखते रहना है, ठीक है। इस project को पूरा कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद हम नए project के बारे में सोचेंगे। फिलहाल लॉगिन नहीं, इसलिए पोस्ट नहीं दिख रहा है, लॉगिन कर देंगे तो पोस्ट दिखेगा, ठीक है। आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। कुछ इशू है ज़रूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon. जय हिंद, जय भारत।